नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. 28 july बिहार का corona update लेकर आज मैं फिर से आपके सामने हाजिर हूं। बिहार स्वास्थ्य विभाग ने जो आंकड़े जारी किए हैं उसके अनुसार पूरे बिहार से आज जो नए संक्रमित मामले कोरोना के निकल कर आए हैं उनकी संख्या है 2480। दो तारीखों में आंकड़ों को फिर से जारी किया गया है। सत्रह सौ उनचास मामले कल 27 जुलाई के, जबकि 731 मामले 26 या उससे पहले के रिपोर्टेड मामले थे जिनकी जांच रिपोर्ट भी पिछले 24 घंटे में ही आई है। तो इस तरह से दोनों को जोड़कर 2480 नए मामले सामने आते हैं। इस तरह बिहार में अब आंकड़ा कुल कोरोना पॉजिटिव मामलों का हो गया है तैंतालीस हजार पाँच सौ इक्यानवे। चलिए एक नज़र डाल लेते हैं नए मामलों पर कि किस जिले से कितने मामले आए हैं और किस जिले में कुल कितने मामले अब हो गए हैं। अररिया नए मामले छप्पन, कुल मामले चार सौ छिहत्तर। अरवल नए मामले उनतीस, कुल कोरोना पॉजिटिव चार सौ इकसठ। औरंगाबाद नए मामले पचहत्तर, कुल कोरोना पॉजिटिव सात सौ पैंतालीस। बांका नए मामले तीस, कुल कोरोना पॉजिटिव पाँच सौ छब्बीस। बेगूसराय नए मामले छप्पन, कुल कोरोना पॉजिटिव चौदह सौ संतानवे। भागलपुर नए मामले पचपन, कुल कोरोना पॉजिटिव तेईस सौ पैंतीस। भोजपुर नए मामले छियासी, कुल कोरोना पॉजिटिव बारह सौ बावन। बक्सर नए मामले चौरानवे, कुल कोरोना पॉजिटिव आठ सौ इकतीस। दरभंगा नए मामले छब्बीस, कुल कोरोना पॉजिटिव सात सौ इकतालीस। ईस्ट चंपारण नए मामले बारह, कुल कोरोना पॉजिटिव नौ सौ सत्तर। गया नए मामले एक सौ पैंतालीस, कुल कोरोना पॉजिटिव अठारह सौ उन्नीस। गोपालगंज नए मामले सैंतालीस, कुल कोरोना पॉजिटिव आठ सौ सत्रह। जमुई नए मामले उनचालीस, कुल कोरोना पॉजिटिव सात सौ दस। जहानाबाद नए मामले बाईस, कुल कोरोना पॉजिटिव सात सौ इक्यानवे। कैमूर नए मामले पंद्रह, कुल कोरोना पॉजिटिव सात सौ पचासी। कटिहार नए मामले चौवन, कुल कोरोना पॉजिटिव नौ सौ छब्बीस। खगड़िया नए मामले इक्यावन, कुल कोरोना पॉजिटिव नौ सौ तैंतीस। किशनगंज नए मामले तिरसठ, कुल कोरोना पॉजिटिव पाँच सौ अंठानवे। लखीसराय नए मामले अट्ठारह, कुल कोरोना पॉजिटिव सात सौ सत्रह। मधेपुरा नए मामले चौंतीस, कुल कोरोना पॉजिटिव छह सौ एक। मधुबनी नए मामले पचपन, कुल कोरोना पॉजिटिव नौ सौ पैंतीस। मुंगेर नए मामले पैंतीस, कुल कोरोना पॉजिटिव नौ सौ अठहत्तर। मुजफ्फरपुर नए मामले एक सौ निन्यानवे, कुल कोरोना पॉजिटिव उन्नीस सौ तैंतालीस। नालंदा नए मामले एक सौ अट्ठाईस, कुल कोरोना पॉजिटिव सत्रह सौ पैंतालीस। नवादा नए मामले पच्चीस, कुल कोरोना पॉजिटिव बारह सौ तेरह। पटना नए मामले चार सौ चौदह, कुल कोरोना पॉजिटिव सात हजार चार सौ इक्यासी। पूर्णिया नए मामले तैंतालीस, कुल कोरोना पॉजिटिव एक हजार छब्बीस। रोहतास नए मामले एक सौ सात, कुल कोरोना पॉजिटिव सोलह सौ पंचानवे। सहरसा नए मामले पैंतीस, कुल कोरोना पॉजिटिव पाँच सौ बहत्तर। समस्तीपुर नए मामले तिरपन, कुल कोरोना पॉजिटिव एक हजार इक्यानवे। सारण नए मामले एक सौ बीस, कुल कोरोना पॉजिटिव तेरह सौ छब्बीस। शेखपुरा नए मामले ग्यारह, कुल कोरोना पॉजिटिव चार सौ अस्सी। शिवहर नए मामले सत्रह, कुल कोरोना पॉजिटिव दो सौ इक्यावन। सीतामढ़ी नए मामले सात, कुल कोरोना पॉजिटिव चार सौ बाईस।
सिवान नए मामले 48, कुल कोरोना पॉजिटिव 1341। सुपौल नए मामले 34, कुल कोरोना पॉजिटिव सात सौ अंठावन। वैशाली नए मामले सतासी, कुल कोरोना पॉजिटिव एक हजार तिरपन। वेस्ट चंपारण नए मामले 25, कुल कोरोना पॉजिटिव 1150। इस तरह आज के नए मामलों की संख्या है 2480, जबकि कुल कंफर्म्ड केसेस बिहार में जो है उनकी संख्या है तैंतालीस हजार पाँच सौ इक्यानवे। आपको बता दें कि जिस तरह से बिहार में नए संक्रमण मिलने की संख्या में लगातार बढ़ोतरी होने लगी थी और बिहार में जो संक्रमण का दायरा था वो बढ़ने लगा था। लगातार पिछले कुछ समय से देखा जाए तो बिहार में तीन तीन दिनों से चार दिनों से लगातार 2000 से ज़्यादा मामले आ रहे हैं। टेस्टिंग जो नीतीश कुमार चाहते थे कि 20,000 जल्द से जल्द बिहार छुए, वो नहीं हो पा रहा था। 14,000 के आसपास पिछले कुछ दिनों से टेस्टिंग की संख्या पहुंची है। इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव उदय सिंह कुमावत पर नीतीश कुमार काफ़ी ज़्यादा नाराज थे और शनिवार की कैबिनेट की मीटिंग में ही यह जगजाहिर हो गया था कि उदय सिंह कुमावत का अब इस पद से हटाया जाना लगभग लगभग तय है। और कल जो खबर आई कि स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव उदय सिंह कुमावत को स्वास्थ्य विभाग का प्रधान सचिव के पद से हटाकर कहीं और भेज दिया गया है, जबकि स्वास्थ्य विभाग के नए प्रधान सचिव प्रत्यय कुमार अमृत को बनाया गया है, जो कि आपदा प्रबंधन के प्रधान सचिव भी हैं। उन्हें यह जिम्मेदारी दी गई है कि वो इस बिहार में जो नियंत्रण की स्थिति से बाहर होता जा रहा है कोरोना, उसको जल्द से जल्द नियंत्रण की स्थिति में लगाएं, लाएं, स्वास्थ्य जो सुविधाएं हैं उसे बेहतर करवाएं, व्यवस्था जो है कोरोना मरीजों के लिए उसे भी बेहतर करने के लिए वो उन्हें लाया गया है। अब प्रत्यय कुमार अमृत जो प्रधान सचिव अब स्वास्थ्य विभाग के बने हैं, उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि वो सिचुएशन जो है वो क्रिटिकल जरूर है, लेकिन वो अपना हर संभव कोशिश करेंगे और वो ज़्यादा बोलेंगे नहीं, उनका काम बोलेगा, वो काम कर कर दिखाएंगे। ये दूसरी बार है पिछले दो महीने में जब बिहार सरकार ने स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव का तबादला किया है। इसके पहले जो 20 मई की कहानी है कि 20 मई को संजय कुमार जो प्रधान सचिव थे स्वास्थ्य विभाग के, उन्हें हटाकर पर्यटन विभाग में भेज दिया गया था, जबकि उनके जगह पे उदय सिंह कुमावत को लाया गया था। हालांकि इसको लेकर काफ़ी सरकार के क्रिटिसिज्म हुआ था कि संजय कुमार अच्छा काम कर रहे थे, फिर भी उन्हें हटा दिया गया था। लेकिन अब जो नई नया तबादला हुआ है उसमें प्रत्यय कुमार अमृत को प्रत्यय अमृत को बनाया गया है स्वास्थ्य विभाग का प्रधान सचिव। हालांकि वो आपदा प्रबंधन विभाग के प्रधान सचिव भी रहेंगे, वो वहाँ का भी कारोबार संभालते रहेंगे। देखना होगा कि अब आगे की स्वास्थ्य सुविधाओं में क्या बेहतरी आती है, किस प्रकार से मरीजों का इलाज होता है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा वीडियोस वायरल हैं बिहार में कि एनएमसीएच हो, बड़े-बड़े जो कोविड केयर है, कोविड के जो अस्पताल, डेडिकेटेड अस्पताल हैं, उनमें काफ़ी ज़्यादा वीडियोस वायरल हुए हैं खराब परिस्थितियों को लेकर, खराब इलाज को लेकर, खराब व्यवस्था को लेकर। तो ये एक बड़ी चुनौती होगी प्रत्यय अमृत के पास सामने कि वह किस प्रकार से बिहार में जो लच्चर स्वास्थ्य व्यवस्था है उसमें कोविड का जो इलाज है उसे किस तरह से बेहतर करते हैं। खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।